नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे कि शुक्र ग्रह सिंह राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। इसे इन तीन राशियों के लोगों की किस्मत चमक उठेगी। हिंदू धर्म के अनुसार मानव कुंडली में ग्रहों की स्थिति बहुत मायने रखती है। ज्योतिष के मुताबिक ग्रहों की चाल मानव जीवन को शुभ या अशुभ तरह से प्रभावित करती है। आने वाली 17 जुलाई को सुख सुविधाओं का दाता कहा जाने वाला शुक्र ग्रह सूर्य की राशि सिंह में प्रवेश करने जा रहा है। यहाँ पर वे 11 अगस्त तक बने रहेंगे। वहीं दूसरी ओर 16 जुलाई को सूर्य का कर्क राशि में परिवर्तन होने जा रहा है। ग्रहों की ये चाल मानव जीवन को प्रभावित करने वाली है। अच्छी बात यह है कि इस बार ग्रहों की ये राशियों को शुभ तरह से प्रभावित करेंगी। चलिए जानते हैं कौन सी राशि को कितना फायदा होने वाला है। कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए सूर्य का गोचर बेहद ही फायदेमंद साबित होने वाला है। इस दौरान आपकी स्थिति में सुधार आएगा, आय के स्रोत खुलेंगे। अगर आप निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो यह आपके लिए सही समय है। सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए शुक्र का गोचर बहुत ही तरक्की वाला है। अविवाहितों के, के लिए अविवाहितों के लिए खुशी की खबर आ सकती है। अगर पार्टनरशिप में बिजनेस कर रहे हैं तो फायदा होने का योग है। तुला राशि। तुला राशि के जातकों को शुक्र के गोचर से भी काफ़ी फायदा होने वाला है। इस दौरान जातक धार्मिक कार्यों में ज़्यादा रुचि लेंगे। आर्थिक रूप से आपकी स्थिति पहले से कहीं ज़्यादा अच्छी होगी। विभिन्न स्रोतों से अर्जित अर्जित धन अर्जित करने में आप सफल रहेंगे। लंबे समय के लिए कोई निवेश कर सकते हैं। समय अनुकूल रहेगा। धन्यवाद।